हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, लगातार आप इस स्टॉक के बारे में चर्चा और कमेंट करके पूछने में लगे थे कि इसके ऊपर वीडियो बनाओ, Rattanindia Power Share के बारे में और इसकी लेटेस्ट न्यूज़ आप जानना चाहते हो, राइट, और जानना चाहते हो मेरा इसके ऊपर क्या व्यू है। तो दोस्तों बोल देना चाहता हूँ, Rattanindia power limited, जी हाँ दोस्तों, बहुत जिस तरीके से आपको पास में वीडियो बना के अपडेट दिया है, बिल्कुल उसी तरीके से स्टॉक अभी बिहेव कर रहा है, राइट। और स्टॉक ने अभी दो रुपये पचास पैसे के नीचे एक ब्रेकडाउन दिया है। ब्रेकडाउन मतलब नीचे की तरफ सेल एक्टिवेट हुआ है, राइट। और दोस्तों जो मैंने यहाँ लिखा है एक्वायर्स स्टेक, इसका मतलब दोस्तों ये है कि देखो, थोड़ा अभी वीडियो के अंत में इसका एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। ऐसी, वैसे ऐसी कुछ न्यूज़ नहीं है, राइट। ये मेरा एक बोल सकते हो कि बिलीव है कि जैसे आपको पता है कि लास्ट डे पावर ग्रिड ने, पावर ग्रिड, ग्रिड कंपनी ने जेपी पावर को एक्वायर कर लिया 74% के आसपास स्टेक। तो मुझे लगता है डेफिनेटली फ्यूचर में अगर Rattanindia Power Share को ऊपर जाना है तो सिर्फ एक ही न्यूज़ इस स्टॉक को भगा सकती है, वो ये है कि भाई कोई कंपनी इसको एक्वायर करे, अधिग्रहण करे। अगर ऐसी कुछ न्यूज़ आती है, ठीक है, मुझे, मुझे, मुझे लगता है, I am sure about, ठीक है, मैं श्योर हूँ उसमें कि हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि डेफिनेटली फ्यूचर में एक ऐसी न्यूज़ पक्का आने वाली है कि कोई इस, इस स्टॉक को या इस कंपनी को एक्वायर करने वाला है। क्योंकि दोस्तों बता देना चाहता हूँ, इस कंपनी का कोई फ्यूचर नहीं है। जो भी मूव्स आपको देखने को मिलती है, राइट, जो भी आपको ट्रेडिंग, मैं आप उसको ट्रेडिंग मूव्स और टेक्निकल मूव बोलूँगा, राइट। जो भी आपको टेन परसेंट, हंड्रेड परसेंट की रिटर्न देखने को मिली है, वो एक मूव होती है जिसमें आपको निकलना होता है पैसा कमा के, राइट। आपको याद होगा ये स्टॉक मैंने खुद आपको दो रुपये के लेवल्स में दिया था, अगर गलत नहीं हो तो बताओ आप। दो से चार रुपये का प्राइस हमारा जो, जो पैसा है डबल हुआ, अब चार रुपये के प्राइस से लगातार स्टॉक नीचे गिर रहा है। तो अब स्टॉक का जो फ्यूचर है वो ये फ्यूचर है स्टॉक का कि भाई कोई इसको अधिग्रहण करेगा तभी स्टॉक ऊपर जाएगा, अदरवाइज़ इसका कोई फ्यूचर मुझे नज़र नहीं आता। उसका रीज़न दोस्तों ये है कि कंपनी लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है, ठीक है। मैं अभी आपको दिखा दूंगा कि लॉस मेकिंग है, कंपनी में डेट बहुत ज़्यादा है। जैसे आपको पता है जेबी, जो जेपी पावर था उस कंपनी में भी कर्जा बहुत ज़्यादा था, सब होल्डिंग प्लेज हो रखी थी, और जैसे ही पावर ग्रिड ने उसको अक्वायर करा, एक पॉजिटिव खबर स्टॉक की तरफ आने के लगी है कि भैया डेफिनेटली लगता है कि अब जेपी पावर जो शेयर है ऊपर जा सकता है। वैसे ही इसके साथ है भाई, सेम कॉन्सेप्ट है, राइट। जैसे आपको पता है पावर सेक्टर, राइट, आने वाले वक्त में काफ़ी चर्चा में रह सकता है और चर्चा में रह भी रहा है, ठीक है। तो डेफिनेटली भाई, डेफिनेटली इस कंपनी को भी कोई अक्वायर कर सकता है। उसका एक सिंपल रीज़न दोस्तों ये है कि अगर आप उसकी वेबसाइट में जाते हो तो वेबसाइट में इतना खास मुझे नहीं दिखता है देखने को, लेकिन एक चीज़ दिखती है कि भैया जो इनके प्रोजेक्ट्स है, जो mainly Rattanindia power limited जो प्रोजेक्ट्स काम करती है वो करती है महाराष्ट्र और नासिक के आसपास, ठीक है। मतलब ये दो, दो तीन सिटीज़ में काम करती है, तो इनकी वहाँ पर अच्छी पकड़ है। तो डेफिनेटली अगर कोई कंपनी ऐसी पावर कंपनी ढूंढ रही होगी जिसकी पकड़, ठीक है, इन दो स्टेट में होगी, तो डेफिनेटली कोई ना कोई कंपनी इसमें इन्वेस्टमेंट करेगी और इसको एक्वायर करेगी, राइट। अब मैं आपको लेके चलता हूँ मेरे कुछ पास्ट डिटेल की तरफ, पास्ट रिकॉर्ड की तरफ, साथ में दिखाऊंगा इसका भी लेटेस्ट चार्ट। अगर आपको बाय करना है, ठीक है, तो किस प्राइस में आपको बाय करना चाहिए। वैसे बाय करने की सलाह बिल्कुल नहीं है, जो बाय आप करोगे वो एक टेक्निकल बाउंस आप बोल सकते हो, ठीक है। अगर वो न्यूज़ जिस पर जिसको मुझे लग रहा है, फील आ रहा है अंदर से कि ये न्यूज़ आ सकती है, अगर वो आउट हो जाती है तो डेफिनेटली वहाँ से आपको एक बाउंस और एक सपोर्ट देखने को मिल सकता है। तो डेफिनेटली क्या इसका सपोर्ट है, क्या हमारा स्टॉप लॉस देना चाहिए अगर आपने स्टॉक को होल्ड करा हुआ है, राइट, और आगे फ्यूचर कैसा रह सकता है स्टॉक का, एक बार आपको चार्ट के इस माध्यम से शेयर करता हूँ। तो लेके चलता हूँ आपको चार्ट की तरफ, राइट। तो दोस्तों स्टॉक का चार्ट शेयर करने से पहले आपको मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ कंपनी के बारे में कि कंपनी का फ्यूचर ब्राइट क्यों नहीं है, ठीक है। देखो दोस्तों, आप टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों को मिक्स किया करो, राइट। मेरी बातों को बिलीव मत किया करो फुल्ली, राइट। मेरा जो मुझे जो अच्छा लगता है मैं आपको बता देता हूँ। और देखो, मैं कोई इसके बुराई नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये स्टॉक मैंने खुद दो रुपये का ऐसा बाय किया था, चार रुपये में प्रॉफिट बुक किया था, ठीक है। अब आप बोलोगे कब किया था, तो आपको दिखा देता हूँ चार्ट के माध्यम से। आपको प्रॉपर एक, एक वीडियो बना के शेयर किया था कि स्टॉक को आप रडार में रख सकते हो, एक टेक्निकल बाउंस देखने को मिल सकता है, राइट। दोस्तों देखिए, कंपनी शॉर्ट टर्म में अगर कंपनी को ऊपर जाना है, ठीक है, तो शॉर्ट टर्म में वो टेक्निकल बाउंस करके ऊपर चले जाएगी, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में कंपनी को ऊपर जाना है तो कंपनी को प्रॉफिट बुक्स में दिखाने पड़ेंगे। अगर कंपनी के बुक्स में प्रॉफिट लॉन्ग टर्म में नहीं आते हैं तो डेफिनेटली कंपनी दोबारा से अपनी औकात में जाती है, जो उसकी बुक वैल्यू है, तो उसकी जो बुक वैल्यू है वो नेगेटिव चल रही है, ठीक है। तो समझ जाओ बात को मैं क्या कहना चाहता हूँ, आपको पता चल गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ, ठीक है। अगर बात करते कंपनी के बारे में, ये तो छोड़ो, मैं आपको सीधा प्रॉफिट दिखाता हूँ, जिस वजह से मैं आपको कह रहा हूँ कि कंपनी का फ्यूचर थोड़ा डाउन साइड में है, ठीक है, अंधेरे में। दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी लगातार लॉस कर रही है, ठीक है, थोड़ा बहुत लॉस कम हुआ है इस बार, ठीक है, तो बड़ी बात नहीं है कि लॉस कम हुआ। अगर कंपनी प्रॉफिट में देती थोड़ा बहुत भी तो डेफिनेटली भैया मैं बोलता कि हाँ कंपनी का फ्यूचर ब्राइट है, तो हम स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। बात को ध्यान रखना, मैंने आज तक कभी भी आपको Rattanindia Power Share को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के लिए नहीं कहा। मैं भी जो भी आपको इस चैनल में देता हूँ ना, मैक्स टू मैक्स चीज़ें, वो स्विंग ट्रेडिंग होती है, ठीक है, वो शॉर्ट टर्म के लिए बाय होता है। मैं आपको नाम गिनवा देता हूँ सबके, ठीक है। हाँ, पेनी स्टॉक जो मैंने आपको दिए है उनको आप होल्ड करो, ठीक है। और मोस्टली जो पेनी स्टॉक मैंने आपको दिए है सब में आपको हंड्रेड परसेंट की रिटर्न आई है। जिस प्राइस में मैंने आपको दिया है मैं उस प्राइस की बात कर रहा हूँ। अब ये मत बोलना कि आपने मेरे प्राइस से दस दस पैसे ऊपर बीस पैसे ऊपर बाय किया है, तो वो आपकी गलती है। क्यों गलती है? क्योंकि देखो दोस्तों, आपको मैं इसलिए कहता हूँ कि चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर लिया करो, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिया करो, क्योंकि अगर आप लेट बाय करोगे, लेट आपको अगर वीडियो मिलेगा तो डेफिनेटली इसमें आपका नुकसान हो सकता है, क्योंकि आपको लेट एंट्री मिलेगी फिर, ठीक है भाई। तो इसलिए कह रहा हूँ। तो देख सकते हो लॉस मेकिंग कंपनी है। और नीचे अगर आपको लेके चलता हूँ इसके होल्डिंग, उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ, तो एक बार आप वो भी देख लो।
और दोस्तों अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हो स्टॉक का, जैसे मैंने आपको बताया था अगर कोई कंपनी इसको एक्वायर करती है डेफिनेटली स्टॉक आपका रॉकेट हो सकता है। दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे तो एक, एक थोड़ा सा हिंट हमें देखने को मिल रहा है कि कंपनी शायद कोई एक्वायर कर सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे दिसंबर 2019 के आसपास इसकी होल्डिंग मार्च 2020 में बढ़ी है, ठीक है, पाँच छः परसेंट के आसपास बढ़ी है। तो डेफिनेटली जो ये बड़ा नंबर आपको दिख रहा है ना, ठीक है, तो इसमें कुछ हो सकता है, ठीक है। ये जो बड़ा नंबर आप दिख रहा है तो आप क्या करोगे, अगर किसी ने किसी, किसी को लग रहा है कि ये स्टॉक ना मल्टीबैगर होगा, ठीक है, बहुत सारे व्यक्ति होते हैं, मैं उनका कुछ वो नहीं करना चाहूँगा, राइट, किस बहुतों का विचार होता है कि स्टॉक मल्टीबैगर बनेगा, तो आप क्या करोगे, आप मार्च 2020 का लो अपना स्टॉप लॉस लगाओ, तो मार्च 2020 का जो लो होगा वो आपका स्टॉप लॉस देना चाहिए अगर किसी को लग रहा है स्टॉक मल्टीबैगर बनेगा, ठीक है। बाकी अगर आपको मेरे वीडियोस देखने हैं, मेरे अगर मेरे पे अगर बिलीव है तो भाई मेरे हिसाब से आप ये स्टॉप लॉस यूज़ करो, डेफिनेटली ये स्टॉप लॉस के आसपास आपको एक बार एग्जिट हो जाना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो, राइट, मैं आपको थोड़ा प्राइस एक्शन समझा देता हूँ कि स्टॉक में क्या चल रहा है। दोस्तों ध्यान देखेंगे, देखने वाली बात क्या है, ये आपको दिख रहा होगा ये रेंज, ये जो रेंज है ये इसका सपोर्ट एरिया है और ये बहुत तगड़ा वाला सपोर्ट एरिया है। इसी रेंज के आसपास आपको याद होना चाहिए, दो रुपये के आसपास मैंने आपको सजेस्ट किया था वीडियो के माध्यम से कि स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है, दो रुपये दस में आप बाय करके चल सकते हो और एक पचासी का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। आपको याद होगा पुराना वीडियो, चाहो तो आपको मैं एक बार दोबारा दिखा सकता हूँ, ठीक है, अभी एक सेकंड रुक जाओ, अभी आपको दिखा दूंगा। तो एक रुपये पचासी पैसे का हमारा स्टॉप लॉस था वहाँ, तो दो रुपये से स्टॉक चार रुपये हो गया, प्राइस हमारा डबल हो गया, पैसा जेब में आया, हम कल्टी। और उसके बाद दोबारा से स्टॉक जब यहाँ आया था आपको याद होगा, मैंने बहुत क्लियर कहा था स्टॉक को बाय नहीं करना है, तीन रुपये दस पैसे के ऊपर जाएगा तब स्टॉक को बाय करना है। बिल्कुल तीन रुपये पाँच पैसे का रजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे गिर गया, तो इसको बोलते हैं प्राइस एक्शन। जैसा बोला स्टॉक ने वैसे ही काम किया। और मैंने ये भी बोला था जैसे ही इसको टेस्ट के नीचे आएगा इसको ब्रेक कर देगा, और ये देखो दोस्तों इसने ब्रेक भी कर दिया, उसके नीचे क्लोज कर दिया है, तो इसको बोलते हैं एक ब्रेकडाउन इसने दे दिया है। तो डेफिनेटली अगर इसने ब्रेकडाउन दिया है तो अब अगर आपको ये स्टॉक एक दो हरी कैंडल बनाता है तो बाय मत करना, ठीक है। ये दो रुपये के आसपास सपोर्ट ले सकता है, दो रुपये का इसका मेन सपोर्ट है। अगर दो रुपये के आसपास दोबारा से सपोर्ट नहीं लिया, ठीक है, और इसने अगर एक रुपये अस्सी पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस हिट करवा दिया तो फिर स्टॉक का कोई फ्यूचर नहीं है। क्या बोला, एक रुपये अस्सी पैसे के नीचे इसका स्टॉक चले जाता है तो स्टॉक का कोई फ्यूचर नहीं है। हाँ, अगर किसी को गैम्बल खेलना है तो भाई रद्दी, रद्दी समझते हो, जो भी आप रद्दी घर में बेचते हो कूड़ा कबाड़ा, उसमें जो पैसा मिलता है वो पैसा लगा के इसमें भूल जाओ, ठीक है भाई। तो इतना अमाउंट लगा के आप भूल सकते हो। और जो मैंने आपको बताया ना मार्च दो हज़ार बीस के आसपास जो होल्डिंग बढ़ाई है इन्होंने प्रमोटर्स ने, उसके आसपास का स्टॉप लॉस लगा लो, ठीक है। अब वो चार्ट में आप खुद देख लो कि क्या निकल के आता है। बाकी मैं आपको छोटी सी क्लिप दिखाता पुरानी, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये मैंने शॉर्ट वीडियो बनाया था rattan power के ऊपर तीन महीने पहले, ठीक है, ये तीन महीने पहले बनाया था। चाहो तो आपको प्राइस दिखा सकता हूँ, ठीक है, मुझे पता आप लोगों को बिलीव होगा, ठीक है, दिखाने की आवश्यकता नहीं है, आपको बहुत क्लियर वीडियो में कहा था, राइट। और दोस्तों देख सकते हो लगातार आपको वीडियो के माध्यम से शेयर करने में लगा स्टॉक के बारे में कि आपको क्या करना चाहिए, और जैसा बोला गया स्टॉक वैसे ही हमारे प्राइस एक्शन की तरह के प्राइस एक्शन के के अकॉर्डिंग काम कर रहा है। तो भाई डेफिनेटली जो मैंने अभी आपको वीडियो समझाया उसको दोबारा से रिवाइंड करके सुन लेना, ठीक है। कोई मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि स्टॉक मल्टीबैगर नहीं बनेगा, मैं ये भी कह रहा हूँ देखो भाई अगर आपको लगाना है पैसा छोटा मोटा अमाउंट लगा के भूल जाओ, क्या पता मल्टीबैगर बनना होगा तो दो सौ तीन सौ वाला जो रुपये आपका मल्टीबैगर बन जाएगा, लेकिन बड़ी अमाउंट मत लगाना क्योंकि कंपनी का कोई फ्यूचर नहीं है। जब तक कोई कंपनी, कोई बड़ी कंपनी इसको अक्वायर नहीं करती है तो भैया इसका कुछ नहीं होने वाला। कंपनी लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है, बात को समझो, ठीक है भाई। तो आपको जो मैंने स्टॉप लॉस बताया टेक्निकल चार्ट में उसको पक्का अप्लाई कर लेना, ठीक है। अगर आप वो अप्लाई नहीं करोगे तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। और जो प्रमोटर होल्डिंग बड़ी है, ठीक है, उसका भी मैंने आपको तरीका बतला दिया कि प्रमोटर होल्डिंग जो बड़ी है मार्च 2020 का जो जब प्रमोटर होल्डिंग बढ़ाई गई थी तब का स्टॉप लॉस मेंटेन कर लो, ठीक है। क्योंकि अगर प्रमोटर होल्डिंग सच में रियलिटी में बड़ी है, अच्छी प्रमोटर होल्डिंग है, तो डेफिनेटली भाई, डेफिनेटली भाई वहाँ पर फिर ये जो बड़े प्लेयर है उस स्टॉक को उस प्राइस के नीचे नहीं गिरने देंगे। बात को समझो, ये साइकोलॉजी है, ठीक है। तो साइकोलॉजी को पकड़ो। तो मैंने आपको बता दिया Rattanindia शेयर की लेटेस्ट न्यूज़, खबर उसकी कुछ नहीं है वैसे, ठीक है। जो मुझे लगता था, मेरा जो मानना था, मैंने आपसे अपडेट कर दिया है, ठीक है। तो ये लास्ट वीडियो होगा इसके बारे में भाई, अगर अच्छा लगेगा तो बता देना, गंदा लगेगा तो तब भी बता देना, ठीक है। जो मुझे लगा मैंने इसके ऊपर आपको अपडेट दे दिया। चलो बाय बाय।